हमें सरकारी हेंट पंप के आसपास कुछ विचित्र घटनाई होने लगी सभी लोग उन घटनाओं से अचम्भित थे अरी दीदी का तुम रात सुने रही इह हेंट पंप वा खुद दे चरत रहा राती बारा बजे भला कौन पानी भरे आई हमें तो बहुत डर लागत पा हाँ रानी हम सुने रही हमार रिंक्या के पापा तक कहत रही कि हम जाके देखा हम उनके रोक लिह कौन जाने काबला होई फिर उसी रात फिर से बारा बज़ते ही वह हैंट पंप खुद से चलने लगा सभी गाउवाले सुन रहे थे पर किसी की हिम्मत नहीं हुई कि जा कर देखे फिर सुबह होने पर अरे मीना दिदी चला हो हंद पंपवा पर पानी भरे के हमें अकेले जाते डर लागत बा फिर वे दोनों हैंट पंपर जाती हैं वहाँ पहुँच कर उनकी आँख भटी की भटी रह जाती है वहाँ किसी की पैर का निशान होता है जो इंसानी पैर से दुगने साइस का होता है इदेखा हो रानी हम कहत रहे ना कुछ गडबर जरूर बाग इदेखा भला किस इंसान के इतना बढ़ पैर होई तभी वहाँ पिंकी आ जाती है अरे देदी क्या हुआ आप दोने इतनी परिशान क्यों है इदेखो बेहन इतना बढ़ का पैर लागत है कवनो शेतान इहंद पंपवा पे आया रहा कमान देदी कोई प्रैंक कर रहा होगा हमारी सिटी में तो ऐसे बहुत करा जाता है अरे आप शेहर से आई रही पिंकी बेहन आप ही सब ना समझी फिर रात होने पर हैंड़ पंप फिर खुद से चलने लगता है ममी मैं जा रहे हूं हैंड़ पंप के पास मैं अभी सबक सिखाती हूँ इस नमूने को फिर जैसे ही पिंकी वहाँ पहुंचती है वह दंग रह जाती है वहाँ दो सिर की एक चुड़ेल हैंड़ पंप चला रहे होती है पिंकी के पसीने छूट जाते हैं आ गई बहुत इंतजार कराया तुम गाउंवालोंने दो दिन से कोई खोपड़ी खाने को नहीं मिले मेरा तो सिरी दर्द हो गया ये हैंड़ पंप चला चला के कितने दिनों में एक शिकार आया है पिंकी हाथ जोड़ कर अपने खुटनों पर बैठ चाती है चुड़ेल जी, I'm so sorry मुझे लगा कोई गाउंवालों से प्रैक कर रहा है मुझे माफ कर दो चुड़ेल जी मैं तो पास के शहर में पढ़ती हूँ इस गाउं में घूमने आई हूँ पर चुड़ेल उसकी विद्धी नहीं सुनती और उसकी खोपड़ी खा जाती है फिर अगली सुबा अरे मीना बेहन देखा थो आज तो यहां खून भी पढ़ाबा कौनो अन्होनी हो गई लागतबा तभी पिंकी की माँ वहाँ आ जाती है अरे कल रात से मेरी पिंकी घर नहीं आई वो रात इस नल पर आई थी ये खून कैसा पढ़ा है यह बात पूरे गाउं में फैल जाती है सब फैसला करते हैं कि अब से इस हैंड़ पंपर कोई नहीं आएगा फिर रात होने पर वह चुड़ैल फिर से हैंड़ पंपर आगकर उसे चलाने लगती है पर कोई नहीं आता लगता है गाउवाली चालाग बन रहे हैं इनको किसी और तरकीब से बुलाना होगा नहीं तो हम भूकी मर जाएंगी हाँ पर करें क्या रुख जा मेरे जुडवा सेर अभी तुझे किसी खोपड़ी का स्वाध चकवाती हूँ फिर वह चुड़ैल पिंकी के घर के पास पहुच जाती है वहाँ जाकर चुड़ैल पिंकी की आवाज में उसकी मा को आवाज देती है मम्मी, मम्मी, दर्वाजा खोलो मम्मी मम्मी, पिंकी की आवाज से उसकी मा जग से दर्वाजा खोलती है वह बाहर चुडैल को देख पिंकी की मा कांप में रखती है पिंकी ये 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 तुछे तुछे क्या हुआ चुडैल की एक खोपड़ी अपनी लंगी चीप से पिंकी की मा को चकर लेती है मैं कोई पिंकी पिंकी नहीं तेरी पिंकी तो कब की हजंबी हो गयोगी अब तू मेरा खाना बनेगी मूर कौरत फिर सुबा होने पर पिंकी की मा की सिर्कट इलाज देखर पूरे गाउं में हाहाकार मच जाता है किसी को कुछ समझ में नहीं आता कि ये कौन कर रहा है और क्यूं कर रहा है सुनत हो जी उस सहर वाली मा बेटी के कोई मार के मुंडी गायब कर दिया रहा लगता है कौनों भूत पिसाची सब कर रहा है तुम बाहर ना जाबा तुमका कुछ हो गईल ता हमका करब अरे हमका कुछ ना होई हम जात रहे हूँ हैंड पंपवा के आसपास सीसी टीवी कैमरा लगा इखाते रहा ताकि देख सकें आखिर मामला काबा फिर वह गाउं की कई दिवारों पर सीसी टीवी कैमरा लगा देता है रात होने पर वह चुडैल वापस आती है वह थोड़ी देर हैंड पंप चलाती है पर कोई नहीं आता वह गाउं में पिंकी और उसकी मा की आवाज निकाल कर सब को बुलाती है पर कोई नहीं आता हाँ सही कहती हो फिर वह चुड़ैल कुवे में जाकर छिप जाती है सुबह होने पर अरे सुबह सुबह कहां जावदबा रात तु शैतानी शक्ती सारे गाउं में घूम रही अरे तु डराना हमार राज कुमारी हुं का कचणा हुई हम जायव है CCTV केमरा से रिकार्डिंग लाई खाते रा अच्छा जावति हो तो मटका मा पानी भाञावा कुवां से फिर रानी का पती मटका लेकर निकल जाता है पहले रिकार्टिंग निकाला कि कुवे पर जावा, चलो पहले कुवे पर चलाता है, नहीं तो वहां भीड होई जाई पिर वह कुवे पर जाता है, जैसे ही वह कुवे में अपना घड़ा डालता है, चुड़ैल का सिर्ञ, अपनी जीट से लपेट कर उसे अंदर खींच लेता है, वह कुछ बोल भी नहीं पाता है और चुड़ैल उसकी खोपरी खा जाती है कुछ देर में गाउंवालों को उसकी सिर्क टिलाज कुए में दिखती है इस बार और कोह राम बचाता है पर तुहार पती सुभा सुभा आया क्या करने रहा फिर रानी ने बताया कि उसकी पती ने सीसी टीवी कैमरे लगाये थे गाउं में जिसे या पता चल सके कि आखिर मामला क्या है फिर वे सब गाउंवाले सीसी टीवी कैमरे से रिकॉर्डिंग निकालते हैं टीवी पर चलाते हैं और चुडएल का सारा सच उनके सामने आ जाता है वे यह भी सुन लेते हैं कि अगर वे चुडएल दो दिन भूखी रही तो मर जाएंगी गाउंवालो अमारे सामने एक बहुत खतरना दुश्मन है इसे हराने के लिए हमने बस ये करना है कि हम तीन दिन तक अपने घरों में कैर रहें